नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों आज हम बात करेंगे धान में लगने वाले सभी प्रकार के रस चूसक कीटों के लिए Bharat Insecticide की Aandhi कीटनाशक के बारे में और धान की फसल में BPH और WBPH जिसे हम भूरा माहू, काला माहू या तेला भी कहते हैं, जो कि September के महीने में काफ़ी देखने को मिलता है क्योंकि कभी बहुत गर्मी होती है और कभी बहुत ठंडा मौसम होता है, तो Humidity की वजह से आजकल तेला बहुत देखने को मिलता है। और Aandhi कीटनाशक ये पौधों के विभिन्न हिस्सों में सभी प्रकार के रस चूसक कीटों को बहुत ही प्रभावी ढंग से मार देता है। तो हम इस वीडियो में Aandhi कीटनाशक के बारे में पूरी डिटेल में बात करेंगे कि Aandhi कीटनाशक में टेक्निकल क्या है और ये कैसे काम करता है, इसको धान के अलावा कोई और फसलों में डाल सकते हैं नहीं, इसकी मात्रा क्या है, इसका रिजल्ट कितने दिन का है और इसकी कीमत क्या है। तो ये सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। और जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए तो वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के बटन को दबा दीजिए ताकि खेती से संबंधित नई नई वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि अगर BPH का अटैक बहुत ज़्यादा हो गया है तो आपको Aandhi कीटनाशक डालनी चाहिए क्योंकि इसका तेले पर तत्काल और बहुत ही प्रभावी नियंत्रण है। और इसमें टेक्निकल है BPMC Fenobucarb 50% EC। EC का मतलब इमल्सीफिएबल कंसंट्रेट जो कि लिक्विड फॉर्म में होता है। और BPMC का फुल फॉर्म है two butan two phenyl N methyl carbamate और ये कॉन्टैक्ट एंड स्टमक एक्शन वाली इंसेक्टिसाइड है, मतलब ये संपर्क और पेट के माध्यम से कीटों को मारती है। और किसान भाइयों, उचित सलाह ये होगी कि धान के गुच्छे पर 10 से 20 भूरे कूदने वाले माहू या कीड़े दिखें तो आप जल्दी से आंधी की स्प्रे करवा दीजिए। और अगर आपने स्प्रे नहीं की तो फसल के उत्पाद में भारी नुकसान हो सकता है। और अब बात करते हैं कि Aandhi कीटनाशक धान की फसल के अलावा और कौन-कौन सी फसलों के कौन-कौन से कीटों का कंट्रोल करता है। तो किसान भाइयों, Aandhi कीटनाशक धान की फसल में BPH मतलब ब्राउन प्लांट हॉपर्स, WBPH मतलब वाइट बैक प्लांट हॉपर्स और ग्रीन लीफ हॉपर्स को कंट्रोल करता है। और धान के अलावा आप इसे आम, कपास, चाय में लीफ हॉपर्स, टिप बॉरर और थ्रिप्स को कंट्रोल करने के लिए डाल सकते हैं। और फेन्यूबोकार्ब दुनिया भर में प्लांट हॉपर्स के लिए एक सबसे लोकप्रिय कीटनाशक है और चावल में हॉपर्स के नियंत्रण के लिए इसका बड़े पैमाने पर उपयोग किया जाता है। और अब बात करते हैं इसकी मात्रा के बारे में। तो किसान भाइयों, स्प्रे में इसकी मात्रा है 250 एम एल प्रति एकड़ और रेत में मिला के इसकी मात्रा है 500 एम एल प्रति एकड़। और अगर आप आंधी को किसी भी सिस्टमिक टेक्निकल के साथ मिला के डालें तो इसकी मात्रा है 200 एम एल प्रति एकड़। और आप BPH के लिए स्प्रे में 200 लीटर प्रति एकड़ पानी का ही प्रयोग करें, नहीं तो BPH अच्छे से कंट्रोल नहीं होगा। और आप बीपीएमसी मतलब आंधी को सुबह सात से आठ बजे से पहले और शाम को पाँच बजे के बाद ही डालनी है, मतलब हमें ठंडे टाइम पे इसकी स्प्रे करनी है, क्योंकि ये दवा गर्मी में गैस बनाती है, इसलिए हमें इसकी स्प्रे ठंडे टाइम पे करनी है। और आप आंधी कीटनाशक को एक फसल में केवल एक बार ही इस्तेमाल करें। और किसान भाइयों, आप एक बात का हमेशा याद रखें, आप जब भी BPH की स्प्रे करें तो कोशिश करें खेत में पानी ना हो, और अगर आप फंगस की स्प्रे करें तो खेत में पानी होना चाहिए, तब जाके BPH और फंगस की दवा अच्छे से काम करती है। और अब बात करते हैं इसके रिज़ल्ट के बारे में, तो इसका रिज़ल्ट 10 से 12 दिन तक रहता है और इसका पैकिंग साइज आता है ढाई सौ एम एल, पाँच सौ एम एल और एक लीटर, और एक लीटर पैक की कीमत है पाँच सौ रुपये। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को Bharat Insecticide की आंधी कीटनाशक के बारे में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। और किसान भाइयों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।